मुझे विश्वासियों 1985 में राची के कैथेडरल पैरिश को विभाजित करके कोकर के पैरिश का निर्मान किया गया था वर्तमान चर्च फादर गुविडो कोलिसी द्वारा बनाया गया था जो कि वह एक मिलनसार, प्रेम, दयाशील और विवेकशील इटालियन मिशनरी जो इस कोकर पल्ली के पहले पल्ली प्रोहित बने आठ वर किलोमेटर के छेतर में फैले या असी हजार से अधिक आबादी का दावा करता है जो हिंदी, खड़िया, मुंडारी, कुरुक, साद्री और अंग्रेजी बोलते हैं और हिंदू, मुस्लिम, इसाई और सरना धार्मिक समुदाईयों से संबंदे थे होली एंजल्स चर्च कोकर दो हजार परिवारों से बना है जो किराये पर रहने वालों से अलग है पैरिश के कैथलिक आबादी लगबग पंदरह हजार है जे येशु, आपका नाम क्या है मेरी नाम है आईशाuden अलीन आवाडा आपके टोयले से हो में मिसन को लोने से हूँ आपको इस पारिश में क्या क्या अच्छे लगते बहुत सारे पेड appro बहुत सारी पोदे हैं, बहुत सारी फूल हैं, दो गोरोटों हैं, बहुत सारी एंजल्स की स्टैचू हैं, एक बड़ा सा झूमर है, बहुत सारी चिरिया है, ओके थाइंक यू, परिकाम, जयेशु, जयेशु, आप पारिस आते हो, हाँ, पारिस पिस्ट का नाम क्या है, पारिस, फादर आनन, प्रसांत, सुनी, असिसन पारिस पिस्ट का नाम, नहीं पता, हमारे संडी क्लास के इंचार्ज कौन है, इंचार्ज भी नहीं पता, तो फादर अभे हमारे क्या लगते है, फादर अभे हमारे फादर लगते है, नाइस, ऑके थांक यू, थांक यू, थांक यू, जिसु बढ़ाए, एक आसरा दीन, कुरीम, कुरीम, तुम सं के लिए मदे करने के लिए पड़ने के लिए ही शु आपको मनाने में कैसे लगता है बहुत अच्छा लगता है जैसे कि आप प्रोग्राम्स होते हैं हम लुग सब एकाटा होते है तो हम लोग अच्छा लगता है खाना मिलता है लास्ट में डांच होता है सब के साथ फिर सब कोई नहीं नहीं फ्रेंड्स भी मिलते हैं फिर बाद में हम लोग पारिश हॉल जाकर हम लोग फिर और बाते करते हैं ग्रूप फोटोस लेते हैं थैंक यू विर्कम जैशू आप कौन से पर टोले से हो मैं भी आईटी मेशा रूदिया यूनिट की तोला से हूँ और आपका क्या नाम है मेरा नाम रिया लकड़ा है आप पारिश क्या कर निकले आते हो पारिश हम लोग तो प्रेयर करने आते हैं और मन की सांती मिलती तो बागी बाद हर एक चीज में एक्टिविटी के बारे पता चलेगा कि कैसे चर्च को आगे बढ़ाना कैसे यूद को आगे बढ़ाना इस चीज के लिए पारिश आती हूँ थैंक यू अके जोहार जोहार आप कुन से टोले से हो हम आनन नगर से हैं आपको हमारा ये चर् करोचर इस वजब करेंश हो आपको हजा आपको क्या कै नया चीज देखने का मिला है? चर्च एक्स्टिंड हो गया हो गया है और नय नय एंजले साय है और चर्च में नय बेंचेस आया है इस वज़ा से चर्च बरा हुआ लगता है और नया चिडिया आया है और नया जूमर आया है इस वज़ा से हम लोग का चैच बहुत अच्छा लगता थांक यू अपका क्या नाम? मेरा नाम सुनाली कच्छक है आप कहां साय है? मैं अभी तो बैंगलोर में रहती हूँ बट हू मैं रांची जार गांसे तो आप कब देखे थे ये चर्ज को पहले सबसे पहले हम यहां डॉन बॉसको स्कूल के एक स्टूडेंट है तो यहां पे हम 2003 से पढ़ाई के हुए है औ तो उस टाइम से इस चर्च के पार्ट रह चुके है हम तो हम काफी रेगिलर बेसिस पे इस चर्च में उतने साथ साल तक आय हैं पार्टिसिपेट किये हैं प्रेर किये हैं तो मेरा ऐसा जर्नी है इस चर्च को लेकर तो पहले के मुकाबले अभी क्या-क्या चेंज देखे पहले के मुकाबले बहतरी बहुत सारी चेंज हुई है जैसे पहले स्टाचूस ही नहीं लगे हैं जो मैंने देखा रहे हैं हों पे एंजिस यहां पे स्टाचूस लगे हैं यहे खुए में काफी चेंज आई हुई है मैं चार पांच साल के बाद आ रही हुए हैं तो काफी मैं देख सकती हूं यहां और मैंको बहुत चारे पेड़ दिखते हैं जिसे एक लग रहा है कि पेड़ और यह अपर यहां जादा प्रीशियेट किया जा रहा है और भादर लोग इस चीज को धिहान में रखते हैं यहां जो काफी अच्छी है पर पेंटिंग और मेंटेनिंस जो की गई है चोच में बहुत साफ सुथरा बहुत अच्छा है मतलब आ करके अच्छा लग रहा है में को में नाम रेयान छे और आपका त्यानी आप लोग कौन सा स्कूल में पड़ते हैं अमजोती सारा स्वती इंटरनेशनल स्कूल कहां पर है यह स्कूल यह है बुज्या हमारे पासमाए कैसा लगा अंपरोडेoure हिए अधरा हुमकित अ मजह आयी मेरको आपको अनुने कि थैनक यू अ है ऐलो गाइस में अ को किस बारे में बात करेर ओ यह आ रहे हो आपलो हां कव है 22 23 24 में को ममी पर्मिशन दी हाँ पारिस आना अच्छा लगता है हाँ और आज तो यह बताओ पारिस में कितने फादर्स है बहुत सारे नाम बताए फादर कुल दे फादर अब है फादर आनन फादर सुजित फादर बाबू फादर माइकल और और याद नहीं है हमारे हेड के तो नाम लेना भूली गए पादर आनन हाँ ओके थांक यू विल्काम क्या आप सब लोग के लिए रेडी है हाँ कैसा लग रहा है हम लोग कोकर पारिस में हिस्ट्री में पहली बार समय कैम्प मना रहे हैं संदे आपको क्या लगता हम लोग क्या करेंगे उस दिन हम लोग की फैंसी ड्रेस होगा और ड्राइं कॉंपिटिशन हम लोग कर लेंगे और कुछ खाने के लिए हाई है जैसे की सर्प्राइज सर्प्राइज है तब तो दिकत हो जाएगा आपको कैसा लग रहा है अच्छा अच्छा और तुमको बहुत अच्छा तो अभी हम थोड़ा साथ संडे क्लास की टीचर से पूसते हैं की उनको कैसा लग रहा है फॉर्स टाइम हम लोग समर कायम मना रहे है और यह बहुत अच्छा लगेगा क्यूंकि बच्चों के लिए बहुत अच्छा मौका है कि वह लोग अपना टैलेंट को बाहर लाए उनको भी गर्मी में बस थांक यू बाइ बसांक यू भाए झाल